दुनिया के सबसे बड़े रेल लेट्वक में से एक, यानि कि भारतिये रेल ने देश में रेलवे की हाला सुधारने के लिए कमर कसली है। भारत में रेल क्रांती का आगास हो गया है। सुनने में अजीब लगता है कि जिस ट्रेन में आप सफर कर रहे हैं, उसमें कोई इंजन नहीं है। लेकिन ये शत्तती शत्त सच है। इसका नमूना मुरादाबाद सहरन को ट्रैक पर दिखाए दिया। ट्राइल के दौरान रेट की बोरियां लेकर ट्रेन 100 किलोमीटर पर की घंटे की स्पीड से दौरी है। ट्रेन में यात्रियों के बजन के बराबर रेट की बोरियां और ग्यालन रखे कर। ताकि ट्राइल के दौरान ट्रेन की हर्द गतिविदी पर बारी की से नदर रखी चा सके। भारतीय रेलवे ने देश में सबसे पहली बिना इंजन वाली ट्रेन यानि कि ट्रेन 18 का सपना साकार कर लिखाया है। रेलवे की ये पहल आज रंग ला रही है और ट्रेन 18 का ट्राइल यूपी के मुरादाबाद सहरन कूर ट्रैक पर हुआ है। खास बात ये है कि इस ट्रेन के जाद अतर पार्ट्स भारत में ही बनाए गए हैं और इस ट्रेन को 18 महीनों के कम समय में बनाए गए है। यूपी के बाद कोटा में इसका ट्राइल होगा जिसमें ट्रेन 150 किलो मीटर प्रति घंते की रफ्तार से चलाई जाएगी। उम्मीद जताई जा रही है कि ट्राइल कुरा होने के बाद अगले साल की शुरुआत में ही ट्रेन यात्रियों के लिए भी उपलग हो जाएगी।